सुबह की जल्दी में एक ऐसा नाश्ता बनाऊँगी जो सिर्फ पाँच मिनट में बन के तैयार होती है, जो पौष्टिक होने के साथ साथ बहुत ही स्वादिष्ट होती है और मेरे घर में दो से तीन बार तो ये हफ्ते में बन ही जाती है। साथ ही बनाएँगे स्टोर होने वाली एक गज़ब की चटनी जो बहुत ही सेहतमंद और बहुत टेस्टी बनती है। तो डेफिनेटली आप पूरी वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, देखने के बाद आप सच में इससे बनाने से खुद को रोक नहीं पाएंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर बनाने के लिए इसको एक बैटर हमें बनाना है। तो सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन ले लें और एक कप बेसन लिया है। बेसन मेरा जो ये मैं यूज़ कर रही हूँ ये घर पर तैयार किया गया है, इसलिए प्योर है। आप यहाँ पर चने की दाल को भी अच्छे तरीके से पे-, पेस्ट बनाकर ले सकते हैं। अब इसमें बढ़िया सा क्रिस्पनेस देने के लिए मैं डाल रही हूँ दो चम्मच सूजी। अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो सूजी की मात्रा आप बढ़ा लीजिए। तो बारीक वाली सूजी डाली है मैंने। अब डालेंगे इसमें चावल का आटा। चावल के आटे की जगह पर आप गेहूं का आटा, बाजरे का आटा, ज्वार का आटा, जो भी आपको अच्छा लगे ले सकते हैं। सिर्फ बाइंडिंग के लिए है, जिससे कि बहुत ही लचीला और बहुत ही टेस्टी आपकी recipe बनती है। तो सिर्फ तीन चम्मच मैंने ये चावल का आटा डाल दिया। अब डाल देंगे नमक स्वाद के हिसाब से। बहुत ही थोड़ी सी हल्दी भी ऐड करेंगे ताकि अच्छा सा कलर आ जाए इसमें। तो लगभग आधे छोटे चम्मच से भी कम हल्दी का इस्तेमाल किया है। सारी सूखी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लीजिए। इस recipe में बहुत मसालों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल सकते हैं, बाकी ज़रूरत है ही नहीं। तो मैं यहाँ पर कोई भी सूखा मसाला इसमें ऐड नहीं करूँगी। अब अच्छी तरीके से बेसन को मिला लिया है आटे के साथ में। तो अब इसमें हमें डालना है पानी। पानी जितना हमने बेसन लिया है ना, उसका चार गुना हमें पानी डालना है। बहुत ही पतला सा बैटर तैयार करना है, लेकिन ध्यान रहे एक बार में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालिए ताकि बेसन में और आटे में लम्प्स ना रहे। अच्छे तरीके से पहले थोड़ा सा इसको मिलाइए ताकि जो गुठलियाँ हैं वो निकल जाएं और फिर हम इसको अच्छे तरीके से फेंटने के बाद ही बहुत सारा पानी इसमें ऐड करेंगे। अगर आप पहले पानी डाल देंगे तो जो भी लम्प्स हैं वो निकलेंगे नहीं और आपकी recipe में उतना अच्छा टेस्ट और उतना अच्छा लुक नहीं आएगा। तो यहाँ देखिए मैंने बढ़िया से इनको मिला लिया है, जो भी लम्प्स थे वो निकाल दिया, एकदम स्मूथ हो गया है। तब हम इसमें बाकी का बचा हुआ पानी भी ऐड करेंगे। जितना पतला आपका ये बैटर रहेगा उतना ही आपकी recipe अच्छी बनेगी। अगर आप बैटर को मोटा कर देंगे तो चीला का टेक्सचर आ जाएगा, इसलिए बैटर एकदम पतला रखना है। अभी मैंने इसको थोड़ा गाढ़ा रखा है क्योंकि दो कप ही पानी ऐड किया है मैंने, बाकी का दो कप हम बाद में ऐड करेंगे। उससे पहले हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। तो जो भी आपको सब्जियां पसंद हो आप डाल सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ी सी प्याज, टमाटर, ढेर सारे धनिया के पत्ते और तीन हरी मिर्चें ली हैं बारीक काट के। देखिए प्याज को एकदम बारीक बारीक कट किया है और टमाटर को थोड़ा सा बड़ा रखा है क्योंकि जब कुक होते हैं ना तो टमाटर जल्दी से गलते नहीं हैं और देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं, तो इसको थोड़ा सा बड़ा रखना है। बाकी चीज़ें बारीक बारीक काट लीजिए। मिर्च की क्वांटिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो मैं ये recipe बच्चों के लिए नहीं बल्कि खुद के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। आप मिर्च को कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी इसकी जगह पर ऐड कर सकते हैं। बारीक कटी हुई लहसुन ऐड कर देंगे। तो लगभग तीन लहसुन की कली को एकदम छोटा-छोटा कट किया है, इसको भी हम इसमें ऐड करेंगे। चाहे तो पेस्ट बना के भी इसका डाल सकते हैं लहसुन का। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कीजिए।
देखिए बैटर एकदम गाढ़ा है। इसको चटपटा बनाने के लिए मैं एक मसाला यूज़ करूँगी जो मैंने घर पे तैयार किया है। ये secret masala की recipe है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको मल्टीपर्पज़ मसाला भी कह सकते हैं और एक बार बनाने के बाद में तीन से चार महीने तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। किसी भी सब्ज़ी में, सूखी सब्ज़ी हो या ग्रेवी वाली हो, किसी भी नाश्ते में या फिर सैंडविच वगैरह में भी आप डालेंगे ना तो टेस्ट बहुत ही नेक्स्ट लेवल का आपको मिलेगा, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और ज़्यादा नहीं, सिर्फ आधी छोटी चम्मच मैंने डाला है। इसको डालने के बाद कोई गरम मसाला, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर डालने की ज़रूरत ही नहीं है, इतना ज़्यादा बढ़िया है। तो आप भी जाकर बना लीजिए, लिंक मैं ऊपर लिख के डाल रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, तो जाकर आप देख सकते हैं। चलिए अब इन बैटर को अच्छे से मिला लीजिए और दो तीन मिनट के लिए ढक के रखेंगे ताकि जो सब्जियां हैं ना उसे भी पानी रिलीज हो जाए और उसके बाद हम बाद में इसकी recipe को कुक करेंगे। तब तक चलिए हम चटनी तैयार करेंगे जो बहुत यूनिक और बहुत ही टेस्टी है। यहाँ पर मिक्सी के जार में डाल देना है सेव। ये बिना टेस्ट वाली सेव है, इसमें कोई मसाला नहीं है, तो सादा है। मैंने दो चम्मच ये सेव डाल दिया है जिससे चटनी का जो थिकनेस आता है ना वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो लगभग दो या एक चम्मच आप डाल सकते हैं। इसमें डालना है आंवला। अभी आंवले का सीज़न चल रहा है तो आंवला लीजिए, अगर नहीं है तो आप नींबू का रस या इमली ले सकते हैं, लेकिन आंवले से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब इसमें दो हरी मिर्चें ऐड कर लीजिए और लहसुन और अदरक, मैंने तीन लहसुन की कली और एक इंच इतना अदरक छील करके इसमें काट करके डाल दिया है। धनिए के पत्ते डालेंगे, एक कप के आसपास अच्छे से धो लिया है और डंठल के साथ ही आपको धनिया डालना है, ये नहीं कि सिर्फ पत्ते ही डालने हैं, सिर्फ डंठल भी डालना है और धनिया के पत्ते भी। थोड़ी सी पुदीना डाली है मैंने और अब नमक डालें, थोड़ा सा पानी डालें और इसको अच्छी तरीके से बारीक होने तक पीसना है। पानी ज़्यादा मत डालिएगा, पहले थोड़ा ही डालिए, ज़रूरत लगे तो थोड़ा और ऐड कीजिएगा क्योंकि चटनी का जो टेक्सचर है ना वो थोड़ा सा थिक रखता है, रखना है, पानी जैसा नहीं रखना। तो देखिए मैंने इनको पीस लिया है, पहले कलर देख लीजिए कितना ज़्यादा अमेजिंग है और इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप किसी नाश्ते के साथ ही नहीं, रोटी पराठे के साथ भी आप इसे खा सकते हैं और लगभग सात से आठ दिन स्टोर भी कर सकते हैं, इतना ज़्यादा बढ़िया है। तो जब भी मैं ये चटनी बनाती हूँ ना तो थोड़ा सा जितनी ज़रूरत होती है उस हिसाब से निकाल के रख लेती हूँ और बाकी का इस तरीके के एयर टाइट जार में भर के स्टोर कर सकती हूँ। तो यहाँ पर जो जार आप यूज़ करेंगे बिल्कुल गीला नहीं होना चाहिए, एकदम ड्राई होना चाहिए, सूखा हुआ होना चाहिए, तभी आप इसमें चटनी को डालें और एयर टाइट ढक्कन से बंद कर देना है, क्योंकि अगर लिड ढीला रहेगा तो इसमें हवा जाएगी और चटनी का कलर और टेस्ट दोनों ख़राब हो जाएगा, आप इसको स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो मैं इसको अच्छी तरीके से बंद कर दूंगी और फ्रिज में रखूंगी। ध्यान रहे लिड एकदम टाइट होना चाहिए। आप इसको कटोरी वगैरह में भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको रख देते हैं फ्रिज में। चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर मेरे कहने पे बनाना और बताना कमेंट में कि कैसी लगी। चलिए अब देख लेते हैं हमारा बैटर जो हमने तैयार किया था। तो इसको हमने लगभग पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने रख दिया था और ये काफ़ी थिक हो गया है। देखिए बेसन और सूजी जो भी हमने इसमें डाली थी ना चीज़ें, वो अच्छे से पानी को अब्जॉर्ब कर चुकी है और बहुत ही थिक हो गया है। तो अब हम इसमें बचा हुआ दो कप पानी ऐड कर देंगे।
जितना ज़्यादा पतला बैटर रहेगा उतना ही बढ़िया रहेगा। इसको हम अच्छे तरीके से मिलाएंगे और आप देखिए कितना ज़्यादा पतला है। ये देखिए, लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे ताकि चटपटा हो जाए। आप नींबू का रस ले सकते हैं। और ये जो चाट मसाला है ना, इस पे इसको भी मैंने घर पे तैयार किया है। बहुत ही बढ़िया और यूनिक बनता है। आप एक बार ज़रूर इस recipe को भी देखिएगा। स्टोर कर सकते हैं आराम से, पाँच से छः महीने तक ख़राब नहीं होती। चाट मसाले को भी अच्छे से मिला लीजिए और चलिए अब इसको कुक कर लेते हैं। तो कोई भी नॉन स्टिक पैन आप ले लीजिए, गरम कर लीजिए, थोड़ा सा बटर या तेल डाल दीजिए। लगभग आधी छोटी चम्मच जितना बटर मैंने डाला है। और अब इस पतले से बैटर को हमें फैलाना है। ध्यान रहे पैन एकदम हाई हीट पे गर्म होना चाहिए। ठंडा रहेगा तो अच्छे से ये स्प्रेड नहीं होगा और एक जगह जाके इकट्ठा हो जाएगा। एक साइड सिकने के बाद हम थोड़ा सा ऑयल या घी इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे और अच्छी तरीके से सिकने देंगे। जब तक ये सिकता नहीं ना, इसको टच नहीं करना है, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट भी होते हैं और अगर आप इसको टच करेंगे तो बीच में टूट सकते हैं। ये देखिए अच्छे से गोल्डन हो गया है, आपको देख के ही पता चलेगा ऊपर ऊपर से भी। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को कम करेंगे। आप चाहें तो इसको पलट भी सकते हैं, लेकिन इतने पतले हैं कि पलटने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आपकी संतुष्टि के लिए मैं इसको पलट के दिखाती हूँ। ये देखिए, चीले से बहुत ही अलग स्वाद है इसका और हेल्थ बेनिफिट्स तो हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी सब्जियों का यूज़ हुआ है और थोड़ी सी बेसन से आप बहुत सारी ये recipe बनाकर तैयार कर सकते हैं, मतलब पूरे परिवार के लिए। अच्छी तरीके से सिक गया है तो अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। ये सबसे जल्दी भी बन जाता है, तो इसको बनाने में मुझे लगता है 10 से 12 मिनट का टाइम लगा है। आप फटाफट बच्चों को टिफ़िन में अगर कुछ भी समझ ना आए तो ये recipe बना के दीजिए। लंबे समय तक ये काफ़ी सॉफ्ट और टेस्टी बने रहते हैं, तो आप ज़रूर से बनाइए। सेम तरीके से हम दूसरा भी बनाकर रेडी करेंगे। ये besan ka dosa बनाने के लिए आपको दोबारा से कोई घी या तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। पैन को सिर्फ पहली बार ही ग्रीस करना ज़रूरी होता है ताकि अच्छी तरीके से कुक हो सके और क्रिस्प हो सके, चिपके नहीं। जैसे ये सिक जाए हम इनको टर्न करेंगे, थोड़ा सा घी तेल ऊपर से डाल दीजिए और जब ये अच्छे से कुक हो जाएंगे तो दोबारा पलटूंगी नहीं मैं। अब मैं इसको ऐसे ही सर्व करूँगी क्योंकि पहला वाला मैंने दिखाया था कि कितना अच्छे से क्रिस्प हुआ है। और ये लीजिए, शानदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी, जल्दी से बन जाने वाला besan ka dosa तैयार है। अगर आपने पहले कभी नहीं खाया है तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाना और चटनी तो जल्दी से ही बनाना क्योंकि ये recipe आप मिस मत करना। एक बार खाने के बाद आप बार बार बनाने वाले हो इसी तरीके से। तो लीजिए, हमारी ग्रीन चटनी तैयार है। और ये जो आलू की चटनी मैंने खट्टी मीठी बनाई थी वो वीडियो तो आपने देखा ही होगा कि कितनी ज़्यादा बढ़िया थी, जो मैंने व्रत के लिए बनाई थी, लेकिन ये इतनी टेस्टी है ना कि मैं बिना व्रत के भी इस आलू की चटनी को एंजॉय करती हूँ। तो आप इस डोसे को एक बार ज़रूर बनाइए, खाइए और सबके साथ शेयर कीजिए। ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मैंने ये recipe आज इसलिए बनाई क्योंकि मुझे बहुत देर हो गया था सुबह उठने में और फटाफट से recipe यही बन सकती थी, तो मैंने इसको बना लिया है। कैसी लगी ज़रूर बताइए और मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है तो मैं तो इसको करूँगी इंजॉय। आप भी बनाइए और रोज़ नई वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, फॉलो ज़रूर कीजिए ताकि हर दिन नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। इंजॉय कीजिए। कल फिर मिलूँगी आपसे एक और नई recipe के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.